अब उखाद सकते हैं। उखादने पर पौधी के साथ मिंट्टी तथा गंगले, सफेद, पंखी, 6-8 mm लंबी शमिक दीमक दिखाई पड़ते हैं। फल विक्षों पर दीमक का कपोप जादा होता है। मिंट्टी की बनी कतारों के रूप में बांबी विक्षों पर दिखाई देती हैं, जिसमीं की दीमक रहती है। ये विक्ष के तरों को धेद कर उसके अंदर चळी जाती हैं। और अंदर ही अंदर खाकर विक्ष की बनाफ सेंगत होता है।